Hi guys, my name is Milap Gupta and you are watching me on my YouTube channel English with Milap. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम फ्यूचर की कैटेगरी वन को सही से समझेंगे। मैंने अपनी प्रीवियस वीडियो लेक्चर्स में आपको प्रेजेंट की और पास्ट की कैटेगरी वन और टू दोनों के बारे में अच्छे से बता दिया था। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। यहाँ पर कुछ सेंटेंसेस हैं जिन्हें हम बनाकर देखेंगे और यहाँ पर है इनके रूल्स। तो आपको करना यह है कि जैसे जैसे मैं आपको बताऊंगा वैसे वैसे ही आपको सेंटेंसेस बनानी है और नोटबुक लेके उसकी प्रैक्टिस करना शुरू कर दीजिएगा। यहाँ पे रूल्स है, रूल्स के अकॉर्डिंग हम चलेंगे। सबसे पहले हम करेंगे फ्यूचर की कैटेगरी वन, जिसके अंदर आप रूल देख सकते हैं सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के बाद हमें विल और बी का यूज करना होता है, फिर हमारा ऑब्जेक्ट होता है। नेगेटिव सेंटेंस जब आप बनाएंगे तो विल और बी के बीच में नॉट का यूज आपको करना है, राइट। कई बार स्टूडेंट्स क्या करते हैं, WILL BE not लिख देते हैं, जो कि एक रॉन्ग मेथड होता है, रॉन्ग वे होता है, राइट। तो the right way is will और बी के बीच में आपको नॉट को अप्लाई करना है। बट जब आप इंटेरोगेटिव यानी कि किसी से सवाल पूछते हैं तब आपको टाइम ऑफ वर्ड यानी कि विल को सेंटेंस के फ्रंट में रखना होता है, जैसे यहां पर है। उसके बाद सब्जेक्ट और फिर बी का यूज किया जाएगा एंड then object. अगर आप इसको इंटेरोगेटिव नेगेटिव बनाते हैं तब आपको विल लिखना है, सब्जेक्ट के बाद नॉट लगा देना है, उसके बाद आपको बी को यूज करना है। और जब आप फिफ्थ टाइप बनाते हैं यानी कि डब्ल्यू एच फैमिली वर्ड को जब अप्लाई करते हैं या यूज करते हैं तब आपको डब्ल्यू एच फैमिली वर्ड को सबसे फ्रंट में रखना होता है, उसके बाद आपको विल यूज करना है, then subject, be, object and question mark. Same six type, subject के बाद नॉट, वाई से सेंटेंस शुरू होगा या डब्ल्यू एच फैमिली से शुरू होगा और विल लगाया जाएगा। सेंटेंसेस सामने है, बनाकर देखेंगे। सबसे पहला सेंटेंस आप देखिए और सेंटेंस को पढ़ने के बाद सबसे पहले आप ये रिकॉग्नाइज कीजिए कि सेंटेंस फ्यूचर का है, प्रेजेंट का है या पास्ट का है। उसके बाद आप ये रिकॉग्नाइज कीजिए कि सेंटेंस की कैटेगरी कौन सी है। यहां पर तो पहले ही मैंने आपको बता दिया ये कैटेगरी वन का सेंटेंस है। तो यहां पर देखिए लिखा है, क्या आप मेरे विद्यालय में अध्यापक होंगे। इस सेंटेंस को जब आप इंग्लिश में बनाएंगे उससे पहले आप ये देखिए ये सिक्स टाइप में से कौन सा रूल इसमें अप्लाई होगा, क्या लगा हुआ है और इसमें नहीं का यूज नहीं है। इसका मतलब ये फ्यूचर की कैटेगरी वन का थर्ड टाइप है और थर्ड टाइप के लिए will subject बी का यूज करके सेंटेंस बनेगा। अब यहां पर आपको सबसे पहले ये फोकस करना है कि इस सेंटेंस के अंदर सब्जेक्ट क्या है। मेरे विद्यालय में अध्यापक होंगे, कौन, किसके बारे में बात हो रही है? बात हो रही है इस आप के बारे में। तो ये जो आप है ये है आपका सब्जेक्ट। तो आपको कैसे सेंटेंस बनाना है, सबसे पहले आप लिखेंगे विल, विल के बाद आप लगाएंगे यू। अब आपने यू लगाया तो उसके तुरंत बाद आपको बी को भी अप्लाई करना है। विल यू बी, क्या आप होंगे, कौन होंगे? अध्यापक। Will you be a teacher, आप इस तरह से लिखेंगे will you be a teacher. कहां पर? मेरे विद्यालय में। मैंने अपनी प्रीवियस वीडियो लेक्चर में आपको बताया था कि जब भी प्रेपोजिशन का पार्ट आता है तो मे को हम इधर ले जाएंगे और मेरे विद्यालय को हम उधर ले जाएंगे। तो लिखेंगे इन, और मेरे विद्यालय की इंग्लिश होती है माय school. इस तरह से आप इस सेंटेंस को फ्रेम करेंगे, क्योंकि ये क्वेश्चन मार्क है तो लास्ट में आपको क्वेश्चन मार्क लगाना होगा। Will you be a teacher in my school? Next sentence देखिए, वह आपका दोस्त क्यों होगा? क्यों, यानी कि डब्ल्यू एच फैमिली यहां पर यूज होगी। फिफ्थ टाइप वाई से सेंटेंस को आप बनाएंगे। सबसे पहले आपको क्या लिखना है? सबसे पहले आपको लिखना है वाई। वाई के बाद अब आप देखिए सब्जेक्ट क्या है आपका, आपका दोस्त होगा कौन? इस वह के बारे में बात हो रही है, वह एक लड़का है तो ही का यूज करेंगे, तो हम बोलेंगे why will he be, why will he be कौन? आपका दोस्त, योर, और उसके बाद आप बोलेंगे फ्रेंड, और ये आपका सेंटेंस होगा why will he be your friend, right. Next sentence देखिए, क्या आपके पिताजी दफ्तर में नहीं होंगे? यहां पर मैंने ये सेंटेंस जो आपको दिया है ये है फ्यूचर की कैटेगरी वन का, बट क्या नहीं का यूज किया गया है, ये फोर्थ टाइप है ये वाला। तो अब आप इसमें नॉट का यूज करेंगे और विल से सेंटेंस बनेगा। तो आप कैसे बोलेंगे? विल, उसके बाद विल के बाद आप यहां पर देखें सब्जेक्ट। अब इसमें सब्जेक्ट क्या है, बात किसकी बात हो रही है, दफ्तर में नहीं होंगे कौन? आपके पिताजी। तो यहां पर विल के बाद आप आपके पिताजी की इंग्लिश लिखेंगे, will your father, will your father. अब सब्जेक्ट के बाद क्या लगाना है आपको? Not be, तो वहां पे लगाइए will your father not be, will your father not be क्या ऑफिस में। तो कैसे लिखेंगे? Will your father not be in office. ये इस तरह से सेंटेंस बनेगा, will your father not be in office, क्या आपके पिताजी दफ्तर में नहीं होंगे? ओके, नेक्स्ट सेंटेंस, बट थोड़ा सा ध्यान रखना है, कल सोमवार क्यों नहीं होगा? मैंने आप लोगों को बताया था जब भी आप डे या डेट की बात करेंगे तब आपको सेंटेंस में इट लगाना ही लगाना है। तो यहां पर आप इट लगा के इस सेंटेंस को बना सकते हैं, कल सोमवार क्यों नहीं होगा, क्यों और नहीं, यानी कि ये फ्यूचर की category one but six type. आप इस रूल के अकॉर्डिंग इसको बनाएंगे, why will you not be at home, जैसे ये बनता वैसे ही यहां पर लिखा है कल सोमवार क्यों नहीं होगा, तो कैसे बनाएंगे? वाई विल, सबसे पहले आपको लिखना है वाई विल, उसके बाद आपको सब्जेक्ट के रूप में यहां पर इट लगा देना है, why will it not be, why will it not be क्या सोमवार, why will it not be Monday, और मंडे के बाद यहां पर क्या लिखा हुआ है? कल, यानी कि होगा, आने वाले कल की बात हो रही है, टुमारो। इस तरह से आप इस सेंटेंस को बनाएंगे, why will it not be Monday tomorrow, कल सोमवार क्यों नहीं होगा। अदरवाइज अगर आप इस तरीके से नहीं बनाते इट लगा के तो सेंटेंस आपका रॉन्ग हो जाता है। मोस्टली पीपल सेंटेंस को इस तरह से नहीं बनाते, राइट। क्या रोहन का भाई आपका दोस्त होगा? क्या भी लगा हुआ है, नहीं का यूज कहीं नहीं है, यानी कि ये थर्ड टाइप है। थर्ड टाइप में ये रूल यूज होगा, will subject be at then object. Subject क्या है? रोहन का भाई, इसके बारे में बात हो रही है। कैसे पता लगाते हैं? सेंटेंस में पूछो कौन, आपका दोस्त कौन होगा? रोहन का भाई। क्या रोहन का भाई आपका दोस्त होगा? तो पूछा आपका दोस्त कौन होगा? रोहन का भाई, ये सब्जेक्ट है। तो will Rohan's brother be, से सेंटेंस को बनाएं। तो कैसे लिखेंगे आप? Will Rohan's brother be, will Rohan's brother be, क्या आपका दोस्त, योर फ्रेंड। सेंटेंस बन गया will Rohan's brother be your friend. इस तरह से आप इस सेंटेंस को बनाएंगे। आई होप आपको फ्यूचर की कैटेगरी वन के इन सिक्स टाइप के सेंटेंसेस मैंने आपको बनाने सिखाए। ये रूल के अकॉर्डिंग आप इस सेंटेंस को फ्रेम करेंगे। अब मैं आपको यहां पर यह बताना चाहता हूं कि फ्यूचर की कैटेगरी टू के सेंटेंस में जिसमें हम Will Have का यूज करते हैं, कैसे सेंटेंस को बनाया जाएगा। Okay, now this is future tense but category two. अब इसके अंदर सेंटेंस की पहचान होती है पास होगा। जैसे मेरे पास कुछ पैसे होंगे, उसके पास एक बहुत अच्छी नौकरी होगी, तीन साल बाद आपके पास दो घर होंगे। ऐसे सेंटेंसेस को हम इस कैटेगरी में बनाते हैं कैटेगरी टू के अंदर। Will Have का यूज होता है। इससे पहले प्रीवियस मैंने आपको बताया था अभी लेक्चर के अंदर कि WILL BE का यूज होता है, बट यहां पर देख रहे हैं Will Have का यूज है, तो Will Have का यूज करेंगे पास होगा सेंस के साथ। ठीक है, कुछ सेंटेंसेस हैं अभी बना के देखेंगे और सारे डाउट्स आपके क्लियर करूंगा मैं। सेंटेंस पहला देखिए, क्या उसके पास एक दुकान होगी। अब यहां पर देखिए पास होगी आ गया, तो Will Have का यूज होगा। बट यहां पर आप देखिए कैटेगरी टू है, बट आप देखिए इस सिक्स टाइप में से कौन सा है, ये क्या लगा हुआ है, यानी कि थर्ड टाइप है। थर्ड टाइप के अंदर विल लगेगा, सब्जेक्ट लगेगा, बट हैव का यूज होगा, बी का यूज नहीं होगा। ठीक है, तो क्या उसके पास एक दुकान होगी, तो हम कैसे बोलेंगे, पहले हम लगाएंगे विल। अब उसके पास यानी कि किसी लड़के या लड़की के पास, तो यहां पर हम यूज करेंगे ही या शी का, तो यहां पे ही का यूज करते हैं। Will he have, क्या उसके पास होगी, क्या होगी, एक दुकान, अ शॉप। आपको बताया था ना, कोई भी चीज आपके पास है और एक है तब आप अ का यूज करते हैं। अगर लिखा होता क्या उसके पास दुकानें होंगी, मान लीजिए ये लिखा होता क्या उसके पास दुकानें होती और ये नहीं होता, तब आप क्या बोलते, Will he have, और उसके बाद आप लगाते शॉप्स, बस आ का यूज नहीं करते। क्लियर हो गई बात। चलिए नेक्स्ट सेंटेंस देखिए, आपके पास मेरी किताबें क्यों होंगी, क्यों, बात किसकी हो रही है, आपके। कौन है जिसके पास मेरी किताबें होंगी, आप। तो यहां पर आपके इंग्लिश योर नहीं, यू लगेगा। और क्यों होंगी, इसके लिए आप फिफ्थ टाइप का यूज करेंगे वाई लगा के। तो आपके पास मेरी किताबें क्यों होंगी, पहले लिखेंगे आप वाई, वाई के बाद आप लगाएंगे विल, विल के बाद यहां पर आपको पहले सब्जेक्ट लगाना है और फिर आपको लगाना है हैव। तो अब सब्जेक्ट क्या है आपका, आप। वाई विल यू हैव हो गया, वाई विल यू हैव, आपके पास क्यों होंगी, क्या मेरी किताबें, माय बुक्स। क्लियर हो गया, सेंटेंस क्लियर है बिल्कुल। W H family fifth type. Next sentence देखिए, क्या इस घड़े में पानी होगा। क्या पहचान होती है, पास होगा, में होगा और भाई बहन होंगे। ऐसे सेंटेंसेस ही आते हैं फ्यूचर की कैटेगरी टू के अंदर। यहां पे क्या लिखा हुआ है, में होगा। और जब भी सेंटेंस में आए किसी चीज के अंदर कोई चीज होगी, जैसे कमरे में बहुत हवा होगी, या मैं बोलूं इस घर में चार दरवाजे होंगे, ऐसे सेंटेंसेस जब बनाओगे तो कैटेगरी टू में बनेंगे। तो इस घड़े में में होगा, सेंटेंस फ्यूचर की कैटेगरी टू का है, इसे आप कैसे बनाएंगे? Will have से बनाएंगे। बात किसकी हो रही है? इस घड़े की। तो कैसे लिखेंगे आप? विल इस घड़ा, तो इस घड़े, इस घड़े, इस मतलब जो पास पड़ा है दिस, तो विल दिस पॉट, पॉट बोल सकते हैं या फिर पिचर भी बोल सकते हैं। Will this pot have, will this pot have, क्या इस घड़े में होगा क्या पानी? Will this pot have water. एक तो वे ये है इस सेंटेंस को बनाने का। इसके अलावा इस सेंटेंस को आप देर से भी बना सकते हैं। कैसे बनाएंगे? इस घड़े में, इसको छोड़ दो, पहले इसकी इंग्लिश बनाओ, क्या पानी होगा? कैसे बनेगा? ये ऐसे बनेगा, will there be, will there be क्या water, will there be water, क्या पानी होगा? Will there be water. यहां पे देर बिना बात के आएगा, बेमतलब में, बट लगाते हैं। Will there be water, कहां पर? इस घड़े में। तो आप बोलेंगे इन दिस पॉट। आपको इस तरह से भी ये सेंटेंस बनाने को मिल सकता है, आप ऐसे भी बना सकते हैं। ये फ्यूचर की कैटेगरी वन से बना हुआ है और ये फ्यूचर की कैटेगरी टू का यूज़ करके बना हुआ है और सेम सेंटेंस है, दोनों तरीके से बनाया जा सकता है। I hope आपको ये समझ में आ गया। नेक्स्ट देखिए, मेरे दो भाई क्यों नहीं होंगे? भाई बहन होंगे, पास होगा, में होगा और भाई बहन होंगे। जब ये सेंटेंसेस के अंदर आपको हिंदी दिखाई देती है तब आप फ्यूचर की कैटेगरी टू से बनाते हैं। इस सेंटेंस को भी बनाएंगे, मेरे दो भाई क्यों नहीं होंगे, ये बनेगा सिक्स टाइप से, वाई भी लगेगा और नॉट भी लगेगा। तो मेरे दो भाई क्यों नहीं होंगे कैसे बोलेंगे? वाई विल आई. देखो कौन है जिसके दो भाई नहीं होंगे? मैं। तो इसीलिए इस मेरे की इंग्लिश माय नहीं आती, इस मेरे की इंग्लिश आई आती है। कौन है जिसके दो भाई नहीं होंगे? वो मैं हूं, मेरे दो भाई नहीं होंगे, लेकिन कौन है? मैं। इसलिए यहां पर आई इंग्लिश आएगी, माय मत लगाना। Why will I not have, why will I not have क्या दो भाई, यानी कि हम लिखेंगे टू ब्रदर में एस लगा देना क्योंकि दो भाई की बात हो रही है, brothers. Why will I not have two brothers, मेरे दो भाई क्यों नहीं होंगे। I hope कि आपको फ्यूचर की कैटेगरी टू के भी ये सेंटेंसेस और इस तरह के कई सेंटेंसेस बनाने में अब कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। ये वीडियो लेक्चर मैंने फ्यूचर की कैटेगरी वन और टू को आपको आज प्रेजेंट किया है। I hope आपको इस वीडियो में सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। अगर आप प्रेजेंट की कैटेगरी वन और टू, पास्ट की कैटेगरी वन और टू के सेंटेंसेस को देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए और वहां पर चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर और वहां पे सभी तरह के टेंसेस, simple sentences के सभी वीडियोस अवेलेबल हैं, जिन्हें जाइए एक एक करके उनको देखिए, सीरियल वाइज देखिए, डे वन से लेकर डे सेवन तक की सभी वीडियोस हैं। और मैं यूट्यूब पे लगातार लाइव भी आ रहा हूँ रोज़ शाम को पाँच बजे, आज भी आपको मिलूंगा। अगर आप ये वीडियो आप पूरा देख चुके हैं और आप तक ये मैसेज पहुंच गया है तो शाम को पाँच बजे ज़रूर मिलेगा यूट्यूब पे, मैं लाइव आ रहा हूँ आप लोगों के लिए। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक, और अगर हमारे चैनल पे आप आते रहते हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब जरूर करेंगे और वीडियो को लाइक और शेयर। मैं मिलाप गुप्ता मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.